So hi everyone, welcome back my YouTube channel DK technical Gya. तो आप सभी anganbadi बहनों का फिर से स्वागत है हमारे चैनल dk technical gya में। तो आज हम आप लोगों को poshan tracker ऐप में बतलाने वाले हैं कि poshan tracker ऐप में हम लोग sunday के दिन कौन-कौन से काम कर सकते हैं और कौन-कौन से काम नहीं कर सकते हैं। आप लोगों के द्वारा काफ़ी सारे कमेंट पूछे गए थे, तो आज आप लोगों को इस वीडियो में कम्प्लीटली जानकारी देने वाले हैं कि आप लोग poshan tracker ऐप में sunday के दिन कौन-कौन से काम कर सकते हैं और कौन से काम नहीं कर सकते हैं। आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाने के बाद ऑल का नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पे poshan tracker ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप लोग सुबह में पहली बार poshan tracker ऐप को ओपन करेंगे तो आपका जो poshan tracker ऐप है वो एक बार सिंक्रोनाइज होगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे आसानी से काम कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात करते हैं poshan tracker ऐप में कौन-कौन से काम कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे जो गर्भवती महिला की कैटेगरी है, आप लोग किसी भी गर्भवती महिला की कैटेगरी में से वो अगर आपको माइग्रेट करना है, जिस भी गर्भवती महिला को माइग्रेट करना है तो आप लोग आसानी से sunday के दिन आ, किसी भी गर्भवती महिला को माइग्रेट करके धात्री महिला में भेज सकते हैं। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गर्भवती महिला हो या फिर धात्री महिला हो या फिर जीरो से लेकर छः वर्ष के जो भी बच्चे हों उनका आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन sunday के दिन कर सकते हैं। ठीक है। उसके बाद जो भी बच्चे हैं, जैसे कि जीरो से लेकर छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनका आप लोग यहाँ पे ग्रोथ मॉनिटरिंग sunday के दिन कर सकते हैं। ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बैक आते हैं। बैक आने के बाद इस भी बेनिफिशरी का आप लोग करना चाहें तो आप लोग आसानी से आधार सत्यापित कर सकते हैं। ठीक है। माइग्रेट कर सकते हैं, यहाँ पे किसी भी गर्भवती महिला को धात्री महिला में माइग्रेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल वेरिफिकेशन जिस भी लाभार्थी का करना चाहते हैं उस लाभार्थी का यहाँ पे sunday के दिन मोबाइल वेरिफिकेशन कर सकते हैं। और अब चलिए बात करते हैं कि poshan tracker ऐप में हम लोग sunday के दिन कौन-कौन से काम नहीं कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे डेली ट्रैकिंग की बात करें, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि डेली ट्रैकिंग हम लोग सोमवार से शनिवार तक जितने दिन anganbadi केंद्र खुले रहते हैं उतने दिन हम लोग poshan tracker ऐप में सबसे पहला काम जो करते हैं वो डेली ट्रैकिंग का करते हैं कि आज anganbadi केंद्र खुला है या नहीं खुला है। तो इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और जैसे कि sunday के दिन आप लोग इस डेली ट्रैकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर जो क्लोज वाला ऑप्शन है यहाँ पे रेड रेड कलर में आपको देखने को मिलेगा। ये ऑटोमेटिक सिस्टम है, विभाग की ओर से ही लगाया गया सिस्टम है। इस sunday के दिन आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे क्लोज दिखाएगा। और ये जो आपका खुला हुआ है यानी ओपन anganbadi केंद्र हुआ है तो ये आपका यहाँ पे हाइड हो जाएगा।
जैसे कि मैं ये जो वीडियो है वो शनिवार को शूट कर रहा हूँ, इसलिए आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारे poshan tracker ऐप में डेली ट्रैकिंग का जो ऑप्शन है यहाँ पे ओपन दिखाई दे रहा है। अगर आप sunday के दिन इस प्रकार से ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पे क्लोज में जो है कि वो रेड कलर में दिखाई देगा। आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, क्लोज भी आपको नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो ओपन वाला ऑप्शन है वो आपका छिप जाएगा, हाइड रहेगा, तो आपको यहाँ पे करना कुछ नहीं है। और जैसे कि मान लीजिए सोमवार से शनिवार के बीच में अगर आपका anganbadi केंद्र में छुट्टी रहता है तो उस दिन आप लोग यहाँ पे क्लोज कर सकते हैं, लेकिन sunday के दिन आपको यहाँ पे क्लोज वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो बच्चों का अटेंडेंस वगैरह है वो यहाँ पे आपका हाइड रहेगा, ये अटेंडेंस भी आपका यहाँ पे नहीं खुलेगा, तो आप लोग अटेंडेंस भी sunday के दिन नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो ये काम आप लोग sunday के दिन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद एक और जो महत्वपूर्ण काम है, आप लोग यहाँ पे होम विजिट sunday के दिन भी कर देती हैं, लेकिन sunday के दिन आप लोग यहाँ पे होम विजिट नहीं कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पे होम विजिट पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आप लोग होम विजिट में आएंगे, यहाँ देखेंगे कि ड्यू में जो लाभार्थी के यहाँ पे होम विजिट दिखा रहा है उसमें काफ़ी लंबा टाइम दिया रहता है, जैसे कि 10 दिन 15 दिन का आपको समय दिया जाता है। उस उतने दिन के बीच में आपको कभी भी एक बार होम विजिट करके इस लाभार्थी का घर पे जाके होम विजिट करके poshan tracker ऐप में जो डाटा है उसको फीड कर देना होता है। तो आप लोग जितना टाइम मिला होता है उतने टाइम में, यानी कि सोमवार से लेकर शनिवार के बीच कभी भी आप लोग होम विजिट करके उस लाभार्थी का जो डाटा है यहाँ पे आप लोग अपलोड कर सकते हैं। और आप लोग एक और बात का ध्यान दीजिएगा कि poshan tracker ऐप में जो होम विजिट है उसमें एक भी होम विजिट आपको मिस नहीं करना है। जितने भी ड्यू में आप लोगों को होम विजिट मिलेगा उन सभी को आपको सोमवार से शनिवार के दिन में जाके उसको होम विजिट करके कंप्लीट कर लेना है। मिस करेंगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो सकता है, इसलिए आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बाकी जो काम है आप लोग poshan tracker ऐप में आसानी से कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये वाला ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे हाइड रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे हाइड दिखाएगा आपका, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ पे होम विजिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे ग्रोथ मॉनिटरिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे ग्रोथ मॉनिटरिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप लोगों का जो poshan tracker ऐप में काम है वो सभी काम आप लोग sunday के दिन कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। और आपका poshan tracker ऐप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।